सबसे पहले जानती हैं आज के पंचांग की बारे में नक्षत्र उत्तरा शड़ा दूसरे दिन तक योग सुकर्मा रात दो बचकर 47 मिनट तक रहेगा अभीजीत मूरत प्राता 11 बचकर 45 मिनट से तो दोपर 12 बचकर 31 मिनट तक एस समय कोई भी शुब कारिये प्रार्म करेंगी तो वो कारिये नर्विकन संपन होगा सूरी कन्या राशी में विराजमान रहेंगी चंद्रधनू राशी में विराजमान रहेंगी बात करें राहुकाल की तो राहुकाल दिन के 10 बचकर 41 मिनट से तो बारा बचकर 8 मिनट तक एस समय कोटाले शुब समय का इंतिसार करें सबसे पहले जानते हैं मेश राशी के जातकों का आज का दिन कैसा रहने वाला है आज प्रतिक कारी सोथ समझ कर करे किसी कारी में जल्दबाजी लापरवाही असाधानी बिल्कुल ना करे नहीं तो आपके कारी बिगड़ सकते हैं ब्रिश्वेब राशी आज धन संभाल कर रखे चोर उचकों से पूजा पार धार्मिकारियों में आज आपका धन खर्चोगा समय के स्तती सामानी कही चुआ सकती है मितुन राशी आज आपको दोड़भा कदिक मात्रा में करनी पर सकती है और धन भी खर्च करना पर सकता है अपने भेदों को गुपतर रखे करकर राशी आज क्रोद पर नियंतरन रखने के अविशक्ता बनाया रखे लंबी यात्रा से परहेस करें दार्मिकारियों में रूची रखे महला वर्ग के लिए दिन अनुकूल है आज लंबी यात्रा से परहेस करें पूजा पाट दार्मिकारियों में रूची रखें आपके घर में कुछ मांगले कारियों हो सकते हैं शिवजी की पूजा आरादना में मन लगाए चन्याराशी आज आपका दिर उत्तम कहा जा सकता है काफी समय से रुके हुए कारिय प्रारम हो सकेंगे बिगड़े हुए कारियों में सुधार होना शुरू हो सकता है शिवजी की पूजा आरादना में रूची रखे तोलाराशी आज अपनी स्वास्ते के प्रती पूरी तरह से साथधानी बनाय रखे कुछ पडोसी आपको परिश्वान करने की कोशिश कर सकते है आज का दिन आपके लिए कठिन हो सकता है किसी समस्या को हलके में समझना पूरी तरह से सतर करने की जरुद पनाय रखे और अपनी करोद पर काबू रखे जिससे की किसी बड़ी समस्या से आप बच सकते हैं तैनुराश्री आज आपका धन चोरी जा सकता है या व्यर्थमेनस्ट हो सकता है या अफ़े हो सकता है अपना धन संबाल कर रखने की जरूद बनाये रखे व्यापारी वर्ग को लाप के अफसर प्राप्त होंगे मकराश्री आज अपनी बच्चों को अपनी नजर के सामने रखने की कोशिश करे क्योंकि बच्चों की वज़े से आज आपको परिशान होना पर सकता है आपके उपर यदि उधारी पड़ी है तो उसे चुकाने का प्रियास करे नहीं तो इसकी वज़ा से आपको परिशानी हो सकती है कुंबराशी आज कोई नया कार्य प्रार्म करना चाहते हैं तो दून उत्तम नहीं कहा जा सकता इसलिए आज कोई भी नया कार्य प्रारम ना करे आपके लिए उत्तम नहीं होगा अपने भेदों को गुपतर रखे दक्ष्ण दिशा की यत्वर ना करे आखरी और अंतिम राशी में राशी आज आपके छोटे बच्चों का स्वास्त भिगर सकता है ध्यान देने की जुरत ब बर्क करे नौ चार पांच तीन पांच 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 एक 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 इस पर प्रत्य एक दिन रात्री दस से ग्यारा बजे तक निशोग